Hello everyone, welcome back to my channel. Hope you all are doing great. So आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारी सी साड़ी का रीयूज़ लेकर आई हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूँ कि ये जो साड़ीज़ मैं परचेज़ करती हूँ ना, इनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होता है। आपके बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि हम ये साड़ी कहाँ से परचेज़ करें, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर ये साड़ी परचेज़ कर सकते हो। थ्री सिक्सटी सेवन रुपीज़ के अराउंड ये साड़ी मुझे रिसीव हुई है और ये जॉर्जेट का फैब्रिक है। फैब्रिक बहुत ही अच्छा है। जैसे कि आपको पता ही है, जॉर्जेट का अगर हम फैब्रिक लेने जाते हैं ना तो वन हंड्रेड रुपीज़ से कम पर मीटर हमें ये कपड़ा नहीं मिलता है। तो ये साड़ी जो है थ्री सिक्सटी सेवन रुपीज़ में मिल रही है, मतलब बहुत कम प्राइस में ये फैब्रिक हमें मिल जाता है। ये एक फैब्रिक लेके चले आप, प्रिंटेड फैब्रिक है जॉर्जेट का, इसे आप कुछ भी बना सकते हो। ये रही साड़ी, ये इस तरह का ये पूरी साड़ी में प्रिंट है और जॉर्जेट फैब्रिक जो है बहुत ही अच्छा है। और इस तरह से ही यहाँ पे क्रोशिया का जैसे काम किया हुआ है थोड़ा सा पूरी साड़ी में इस तरह से, इसी तरह का पूरी साड़ी में प्रिंट है। तो देख लेते हैं इसकी कटिंग और स्टिचिंग। बहुत ही सिंपल वे में मैं आपके साथ इसकी कटिंग और स्टिचिंग शेयर कर रही हूँ। कटिंग हम लाइनिंग से स्टार्ट करेंगे। कॉटन की लाइनिंग ली है मैंने ये थ्री एंड हाफ मीटर। तो ये जो ड्रेस है ना, ये हम बनाएंगे अंगरखा स्टाइल में और इस तरह की कुर्ती होगी ये कि एज अ कुर्ती भी आप इसे पहन सकते हो या फिर जैसे आउटिंग के लिए जा रहे हो कहीं भी तो एज अ ड्रेस भी आप इसे कैरी कर सकते हो मिड्डी की तरह। ये ड्रेस दो पार्ट में कट होगी। अपर पार्ट जो है वो फिफ्टीन इंचेस लेंथ का है, तो फिफ्टीन इंचेस तो लेंथ हमारी जो है तैयार लेंथ है। अब इसमें हमने वन इंच ऐड कर लेना है और वन इंच ऐड करने के बाद यहाँ पे मार्किंग कर लेंगे। यहाँ से एक पार्ट निकल जाएगा, या बैक का या फ्रंट का, और इसको अब ऐसे फोल्ड करेंगे तो ये हमारे दो पार्ट निकल जाएंगे ड्रेस के। से फोल्ड करके इसको यहाँ से कट कर लेंगे। अगर आप यहाँ साइड से कपड़ा बचाना चाहते हो तो फिर आप इस कपड़े को ऐसे खोल लें और जितनी भी आपकी वेस्ट है उसका फोर्थ पार्ट निकाल लें। इस ड्रेस की वेस्ट जो है 42 इंचेस है। 42 में 2 ऐड कर लेंगे हम मार्जिन के लिए, साइड के लिए, तो हो गया 44 इंचेस। और 44 का जो है ना फोर्थ पार्ट निकाल लेना है तो आ जाएगा 11 इंचेस। तो यहाँ से हमने 11 इंचेस पे मार्किंग करके इस कपड़े को यहाँ से फोल्ड करना है। ये देखिए ऐसे फोल्ड करेंगे ना तो ये जो कपड़ा है ना ये भी हमारे काम आ जाएगा। अब यहाँ से इस कपड़े को कट कर लेंगे। अब ये कपड़ा उठा देते हैं, इसकी अब ज़रूरत नहीं है। जब कुर्ती को अंगरखा पैटर्न देंगे ना वहाँ पे ये कपड़ा हमारे काम आ जाएगा। ये जो कपड़ा है ना इसको यहाँ से फोल्ड कर लेना है।
फोल्ड करके ये देखिए अब बैक और फ्रंट दोनों पार्ट हमारे ये निकल गए हैं। अब हमने इस पे करनी है ड्राफ्टिंग। यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन लगा लेंगे क्योंकि ये हम कपड़ा ना छोटा बड़ा है। अब इस लाइन के ऊपर हम ड्राफ्टिंग करेंगे। शोल्डर्स जो है 14 इंचेस है, 14 का हाफ होता है 7, तो यहाँ पे हम 7 इंच जो है शोल्डर्स रख लेंगे। जितना यहाँ पे रखा उससे हाफ इंच बढ़ाकर नीचे की तरफ लेंथ रख लेंगे आर्म होल की। ये रख लिया मैंने seven and half inch. Neck की विड्थ रखेंगे 3 इंच। यहाँ से शोल्डर्स डाउन करने होते हैं तो हाफ इंच यहाँ से शोल्डर्स डाउन करेंगे। ये चेस्ट लाइन होती है तो इससे 2 इंच नीचे की तरफ को वेस्ट लाइन होती है, तो यहाँ पे हम वेस्ट की मार्किंग करेंगे। वो कैसे करनी होती है, जैसे यहाँ इस कुर्ती की जो वेस्ट लाइन है वो है 42 इंचेस, 42 का फोर्थ पार्ट निकाल लेंगे जो हो, होता है हमारा टेन एंड हाफ इंच, तो टेन एंड हाफ इंच जो है इस लाइन के ऊपर मार्किंग कर लेंगे। जितना यहाँ पे मार्क किया उससे हाफ इंच कम यहाँ पे मार्क कर लेंगे और इन पॉइंट्स को ऐसे हल्की सी राउंड शेप देते हुए मिला देंगे। बहुत अच्छी फिटिंग आएगी इस तरह से। आर्म होल की शेप दे देंगे इस तरह से। यहाँ पे वेस्ट लाइन है 36 इंचेस, 36 का फोर्थ पार्ट निकालते हैं तो 9 इंच होता है, यहाँ पे मार्क कर लेंगे और वन एंड हाफ इंच जो है यहाँ पे मार्क कर लेंगे मार्जिन के लिए। तो इतना जो है मार्जिन रह जाएगा हमारा। इस पॉइंट को इस पॉइंट के साथ ऐसे मिला देना है। आप देखिएगा अगर इस तरह से आप राउंड शेप देते हुए यहाँ पे ये मार्किंग करते हैं ना तो आपकी फिटिंग बहुत अच्छी आएगी, कहीं से भी आपका बिल्कुल भी टाइट नहीं होगी कुर्ती, लूज़ नहीं होगी, बहुत फिटिंग अच्छी आएगी। अब ये जो है ये रह गया मार्जिन, ये पूरा जो है हमने मार्जिन रख लेना है इस तरह से। 1 इंच ऊपर की तरफ को ऐसे मार्किंग करके हल्की सी यहाँ पे राउंड शेप दे दें ऐसे, यहाँ से झोल नहीं आएगा कुर्ती में। फिर बैक और फ्रंट दोनों पार्ट्स की कटिंग हो गई है। अब जो मेन फैब्रिक है उसकी भी कटिंग कर लेंगे सेम ऐसे ही। मेन फैब्रिक से ये मैंने पीसेस कट कर लिए हैं। ये देखिए ये हो गया हमारा बैक के लिए एक लाइनिंग का पीस और एक मेन फैब्रिक का, इसको तो साइड कर देते हैं। अब ये एक लाइनिंग और ये दो जो पार्ट है ना हमने कट किया है मेन फैब्रिक से, इससे हमने बनाना है अंगरखा पैटर्न। इस तरह से इसकी कटिंग करेंगे हम कि आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन ना हो, बड़े आराम से आप जो है ना जो है इसकी कटिंग कर सकें। अब ये जो लाइनिंग वाला पीस है ना इसको मैं साइड कर देती हूँ। ये जो दो पीस हैं इनकी राइट साइड, दोनों की ही राइट साइड ऊपर की तरफ को रखनी है आपने ऐसे। एक बराबर करने के बाद इसको ऐसे कर देंगे क्योंकि नेक की कटिंग करनी है अभी हमने। नेक की विड्थ रखेंगे 3 इंच जो ऑलरेडी हमने रखी हुई है।
और यहाँ से सेवन सेवन इंचेस लॉन्ग जो है, मतलब इसकी मैं लेंथ ले रही हूँ। इसको इस तरह से वी शेप में मिला देना है। हल्की सी आप यहाँ पे राउंड शेप, हल्की हल्की सी शेप दे सकते हो ऐसे। अब बस ऐसे ही इनको बिछा देना है। अच्छे से बराबर करके मैंने इन्हें रख लिया है। अब क्या करना है, इसका जो ना हाफ कर लेंगे, मतलब अप्रॉक्स आपने इसके हाफ करने के बाद ऐसे रखनी है टेप, और नीचे की तरफ जहाँ पे भी ये स्ट्रेट आ रहा है ना वहाँ पे मार्किंग कर लेंगे ये, और इस मार्किंग को यहाँ से ऐसे मिलाते हुए आपने ले जाना यहाँ तक। अब आपने ध्यान रखना है कि जो नीचे वाला पार्ट है उसको कट नहीं करना है, बस ऊपर वाले पार्ट को कट करेंगे। ये वाला जो पीस आप उठा देंगे, इसका कोई काम नहीं है अब। अब देखिए ये जो है ना इस तरफ, इस तरफ भी ये जो लाइन है इसको यहाँ पे वेस्ट लाइन के पास मिला देंगे ऐसे, और अब इसको यहाँ से कट कर लेंगे। अब इसको भी हटा देंगे और ये वाला पीस आ जाएगा ऐसे। अब ये देखिए, अब हमने जो लाइनिंग इसकी कट की हुई है ना उसको भी ऐसे ही कट कर लेंगे, ऐसे रखेंगे ये पीस, इसको भी सेम ऐसे ही कट कर लेना है और इसके बराबर की भी एक लाइनिंग कट कर लेंगे। तो ये पीस भी मैंने कट कर लिया है। ये दोनों पीसेस इस तरह से आ जाएंगे ऐसे, और ये आ जाएगा इसके ऊपर इस तरह से। ये हमारी राइट साइड है ना, इसको हम अंदर की तरफ को करेंगे, ऐसे रखा, राइट साइड ऊपर की तरफ को रखी और ये रखी लाइनिंग। अब यहाँ पे इसको स्टिचिंग कर लेंगे। स्टिचिंग करने के बाद ये इस तरह से जब फोल्ड करेंगे ना हम, तो ये राइट साइड बाहर की तरफ को आ जाएगी। इसी तरह से इसमें भी करना है। बहुत ही सिंपल तरीका है इसकी स्टिचिंग करने का। इस तरह से अच्छे से इसको मिला के रखना है और यहाँ पे सिलाई कर देंगे। स्लीव्स कट करनी है तो उसके लिए देखिए पल्लू वाला जो पोर्शन है ना साड़ी का, उसमें ये देखिए बड़े बहुत ही अच्छे से क्रोशिया से हेमलाइन बनी हुई है, तो ये मैं स्लीव्स में यूज़ कर सकती हूँ। तो लेंथ रखेंगे यहाँ पे 22 इंचेस, 3 इंच यहाँ से आर्म होल की शेप देने के लिए मार्क करेंगे। वेस्ट का फोर्थ पार्ट निकाल के यहाँ से इस तरह से मार्क कर लेंगे। वेस्ट का फोर्थ पार्ट है हमारा टेन एंड हाफ इंच, तो उसमें से हाफ इंच कम करके हमने यहाँ पे मार्क कर लेना है। तो टेन इंचेस पे ऐसे मार्किंग हो जाएगी। स्लीव्स बॉटम है फाइव एंड हाफ इंचेस, तो ये जो यहाँ पे हमने गैदर्स डालनी है, तो ये फैब्रिक जो अभी हम कट नहीं करेंगे, तो कम से कम भी फोर एंड हाफ इंचज़ जो है ना यहाँ से गैदर्स के लिए कपड़ा आ जाएगा। अब ये मार्किंग जो है ऐसे मिला देंगे इससे। ये हो गया मार्जिन। हाफ इंच की यहाँ पे फ्रंट आर्म होल की शेप दे देंगे। ड्रेस का अपर पार्ट और साथ में स्लीव्स निकालने के बाद थ्री एंड हाफ मीटर जो फैब्रिक है ना हमारे पास बच गया है। अम्ब्रेला शेप में कटिंग करनी है हमने घेर की, तो क्या है ये ऐसे ओपन साइड है इस तरफ से, ये देखिए ये भी ओपन साइड है ना। कोई भी एक कॉर्नर आपने उठा लेना है, डबल किया हुआ है ये मैंने फैब्रिक, और इस तरह से ट्रायंगल में ऐसे बिछा लेंगे इसको अच्छे से। तो ये जो है ना लाइनिंग वाला पीस, इसको ये क्लोज साइड है ना ये इस कपड़े की, इसी तरह से हमने ये वाली भी क्लोज साइड ऐसे रखनी है और इसके ऐसे बराबर ऐसे ले लेना है। ये, ये देखिए ये नोक यहाँ पे है, इस तरह से आपने कपड़े को रखना है। ऐसे रखने के बाद यहाँ मार्किंग कर लेंगे, यहाँ पे ऐसे मार्किंग कर लेंगे। बंद वाली साइड से देखेंगे ये कितना आ रहा है, ये फोर्टीन इंचज़ पे है, तो फोर्टीन इंचज़ पे ही हमने पूरे में इस तरह से मार्किंग कर लेनी है। ऐसे घुमाते हुए ना पूरे में मार्किंग कर लेंगे। तो अब बॉटम की लेंथ रखनी है। टोटल जो ड्रेस है ना वो 55 इंचज़ है। 15 इंचज़ का हमारा अपर पार्ट आ गया, तो 40 इंच जो है हम यहाँ से इसकी लेंथ रखेंगे। 40 इंच तो होगी हमारी तैयार लेंथ। 2 इंच इसमें मार्जिन के लिए ऐड कर लेंगे, क्योंकि ये जो अम्ब्रेला शेप में कटिंग करते हैं ना ये ऊपर नीचे हो जाता है, नीचे की तरफ से घेर, तो एक्स्ट्रा जो है 2 इंच हम इसमें ऐड कर लेंगे। पूरे घेर में 42 इंचज़ पर इस तरह से मार्किंग कर लेंगे एंड तक। ऊपर की तरफ जो लेयर्स हैं इनमें कपड़ा कम है तो दो लेयर में यहाँ पे जॉइंट्स लगाना पड़ेगा। तो इस तरह से इस कपड़े को उठाएंगे और ऐसे रखेंगे और ये हम कटिंग कर लेंगे। ये जॉइंट्स हमारे यहाँ पे लगेंगे, तो यहीं पे हम इन्हें पिन अप कर लेंगे ताकि बाद में कंफ्यूजन ना हो। ऐसे और यहाँ पे ऐसे, बस ऐसे इनको यहाँ पे जॉइंट लगा देना है। अब घेर के लिए लाइनिंग की कटिंग करने के लिए ये जो लाइनिंग है इसको ओपन करेंगे ऐसे। ओपन करने के बाद फिर से इसको ऐसे फोल्ड लगा देंगे। ये फैब्रिक फोर फोल्ड में है, एक बार मैंने लेंथ वाइज फोल्ड किया, उसके बाद ये विड्थ वाइज फोल्ड कर लिया है। लाइनिंग हम कलियों में कट करेंगे। ये जो बैक वाला पार्ट है इसको ऐसे फोल्ड करके इस तरह से रखेंगे इसके ऊपर बंद साइड में, ये मार्किंग यहाँ पे आ रही है, तो हाफ इंच जो है यहाँ पे सिलाई के लिए छोड़ देना है। अब लेनी है लेंथ, तो जितनी तैयार लेंथ है आपकी उतनी आपने यहाँ पे ले लेनी है। तो फोर्टी इंचज़ तैयार लेंथ है, तो हमने यहाँ पे मार्जिन वगैरह नहीं रखना है। इसकी मेज़रमेंट ले लेंगे तो ये सिक्स इंचज़ हैं, इसके ऑपोजिट साइड में भी सिक्स इंचज़ पे मार्किंग कर लेंगे। इसको और इसको ऐसे मिलाते हुए यहाँ से कटिंग कर लेंगे। बड़ी दो कलियाँ सेंटर में आ जाएंगी और ये छोटे वाली कलियाँ जो है वो इस तरह से साइड में आ जाएंगी। तो ये बैक और फ्रंट दोनों के लिए हमारी लाइनिंग भी कट हो गई है। और इससे क्या होगा, एक तो ऊपर की तरफ जो है बहुत ज़्यादा कपड़े इकट्ठा नहीं होगा और घेर बहुत अच्छा आएगा इससे। अपर पार्ट का एक पार्ट मैंने ले लिया है, इसको आपस में स्टिच करना है। तो ये जो है ना इसकी सीधी साइड हमने अंदर की तरफ को रखनी है मेन फैब्रिक की, और लाइनिंग रखनी है साथ में। अब इन दोनों को ऐसे स्टिच कर लेंगे। ऐसे पलटी करने के बाद ये इस तरह से आ जाएगा। इसको अच्छे से आयरन कर लेनी है। इसी तरह से मैंने दूसरा पीस भी स्टिच कर लिया है। और फिर हमने यहाँ पे ना फ्रंट में जो आर्म होल की शेप देते हैं वो देनी है। कितना बढ़िया सा ये पैटर्न आ गया है अंगरखा का। और यहाँ पे आप चाहें तो यहाँ आप लूप्स भी लगा सकते हो, बटन्स लगा लें, पर मैं नहीं लगा रही हूँ क्योंकि मुझे इसको थोड़ा सा वेस्टर्न टच देना है, तो मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं लगा रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पे गोटा पट्टी या फिर ट्रायंगल जो शेप में होती है ना लेसेस, वो भी यहाँ पे इसके अंदर अटैच कर सकते हो। एक बराबर रख के इसको यहाँ पे फ्रंट आर्म होल की शेप देते हैं ना जैसे हम, बस वैसे फ्रंट आर्म होल की शेप दे देंगे। बराबर बचा के यहाँ से जो भी इसका सेंटर आएगा इस तरह से यहाँ पे कट लगा देंगे। अब बस अब इसको यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। बैक पार्ट को भी इसी तरह से स्टिच करना है, लेकिन उससे पहले हम यहाँ पे नेक लाइन बना लेंगे। इन दोनों फैब्रिक को मैंने इस तरह से फोल्ड करके ना अच्छे से आयरन कर लिया। थ्री इंच ही इसकी विड्थ रखेंगे। अब डीप आप देख लें कितना आपको रखना है। अगर तो आपको नेक रखना है डीप तो आप यहाँ से एट इंचज़ पे मार्क कर लें। जैसे आप कुर्ती बना रहे हो ना, आपने कुर्ती की तरह इसे पहनना है तो डीप नेक काफ़ी अच्छा लगेगा। तो मैं इसकी जो नेक लाइन है बैक वाली वो रखूँगी मैं थ्री इंचज़। यहाँ से भी थ्री इंच पे मार्किंग करेंगे।
ऐसे रखेंगे लाइनिंग, इसकी रॉन्ग साइड हमने बाहर की तरफ को रखनी है, इसकी राइट साइड अंदर की तरफ को रख के ऐसे ही इसे स्टिच कर लेंगे ऐसे। बस इसको पलट के फिर हमारी ये भी नेक लाइन तैयार हो जाएगी। ये बैक पार्ट भी तैयार हो गया है। बैक वाला पार्ट है, इसको ऐसे रखेंगे, शोल्डर लाइन से भी इसे आपस में अटैच कर लेंगे। इस कट को और इस कट को ऐसे मिलाना है। ये जो छोटे वाला पार्ट है ये ऊपर की तरफ को रखना है और बस इनको आपस में ऐसे सिलाई लगा देंगे। अब बनाएंगे हम स्लीव्स। इस तरह की ये स्लीव्स हैं, इसमें मैंने डालना है इलास्टिक। तो ये बनानी कैसे है, ये देखिए इस तरह से बहुत ही अच्छी सी फ्रिल आ रही है ऐसे। स्लीव्स की राइट साइड ली मैंने और ये जो बॉटम में है जहाँ पे मोरी आएगी वहाँ पे मैं थ्री इंच की मार्किंग कर रही हूँ ऐसे पूरे में। इस तरह से भी इलास्टिक रख के हम सिलाई लगा सकते हैं और ये इस तरह से गैदरिंग आ जाएगी। लेकिन इससे क्या होगा कि जो राइट साइड में ना ये इलास्टिक दिखेगी तो उतना अच्छा नहीं लगेगा। ये मैंने एक स्ट्रिप तैयार की हुई है इसके लिए। तो ये ना ऐसे वन एंड हाफ इंच के बराबर जो ना कपड़ा मैंने ऐसे विड्थ में कट कर लिया इतना, और फिर इसे फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद ये तकरीबन वन इंच बचा है। जो इलास्टिक है ना वो हमारी इसके अंदर रहनी चाहिए, मतलब हमने इस तरह से इसे कवर करना है। अब क्या करेंगे, थ्री इंच पे हमने ये मार्किंग की थी ना, राइट साइड की तरफ में ये स्ट्रिप हमने लगानी है। इस तरफ सिलाई लगाने के बाद इस तरफ भी ऐसे ही सिलाई लगा लेंगे। ये स्ट्रिप यहाँ पे फिक्स कर लिया मैंने। अब हमने इसमें इलास्टिक डालनी है, तो इलास्टिक किस तरह से डालेंगे, नहीं भी आपकी यहाँ पे बॉटम में मोरी है उससे वन एंड हाफ इंच जो है एक्स्ट्रा ले लें और इसको कट करके फिर इसमें हम इंसर्ट कर लेंगे। इलास्टिक इंसर्ट करने के बाद इस तरफ ये देखिए मैंने सिलाई लगा के इसे यहाँ पे क्लोज़ कर दिया। अब दूसरी तरफ भी ये सिलाई में लगा के इसे क्लोज़ कर दूँगी। ये अपर पार्ट भी हमने तैयार कर लिया, इसमें ये स्लीव्स स्टिच कर लेंगे। स्लीव्स में भी हमने फ्रंट कट दिया था यहाँ पे और ये जो फ्रंट वाला पार्ट है इसमें भी दिया था। तो अब इनको आपस में मिलाते हुए यहाँ से स्टिच करना स्टार्ट करेंगे और एंड तक ऐसे ही इसे स्टिच कर लेंगे। स्लीव्स भी मैंने स्टिच कर ली हैं। ये अपर पार्ट हमारा रेडी हो गया है। स्लीव्स बहुत ही प्यारी बनी है, ये देखिए इस तरह से आ जाएंगी। और अब साइड की सिलाई लगानी है, तो साइड की सिलाई लगाने से पहले लाइनिंग वाले पीसेस भी मैंने अटैच कर लिए हैं। ये देखिए यहाँ पे, ये यहाँ पे जो है ना थोड़ा कर्वी था, रेबदार था ये कपड़ा, तो इसके साथ हमने स्ट्रेट वाली जो साइड है वो जोड़नी है और ये जो रेबदार है वो इस तरफ आ जाएगी। इसी तरह से सारी कलियां जोड़नी है, जैसे नॉर्मली हम कलियां जोड़ते हैं ना, एक रेबदार और एक स्ट्रेट, बस ऐसे ही इसमें भी जोड़नी है। मेन फैब्रिक भी मैंने तैयार कर लिया, इसमें जो जॉइंट्स वगैरह लगने थे ना वो मैंने यहाँ पे लगा दिए।
वो लगाने के बाद अब यहाँ से भी ये इन दोनों को आपस में अटैच कर लेंगे ऐसे। अम्ब्रेला शेप में जब भी आप कटिंग करते हो ना तो एक प्रॉब्लम ज़रूर आती है इसमें कि नीचे से घेर जो है ऊपर नीचे हो जाता है। तो उसके लिए क्या कर सकते हैं, ये देखिए बिल्कुल यहाँ से एक बराबर कर लेंगे, ऐसे कमर से ऐसे फोल्ड करते जाएंगे और एक बराबर रखना है यहाँ से। इस तरह से बराबर करने के बाद ऐसे ऐसे रखेंगे ना तो ये, ये जितना भी ये आगे पीछे है इसकी कटिंग कर लेंगे। ये जो हमने बॉटम पार्ट तैयार किया हुआ है इसको भी स्टिच कर लेंगे इसके साथ। एक पार्ट ये फ्रंट में ऐसे अटैच कर लेंगे और दूसरा पार्ट जो है बैक में अटैच कर लेंगे इसी तरह से। और उसके बाद फिर हमने सिलाई लगानी है। जो साइड की जो सिलाई है ना वो हमने यहाँ यहाँ तक लगानी है, कमर के थोड़ा सा नीचे तक लगाएंगे। उसके बाद लाइनिंग को अलग से स्टिच करेंगे और मेन फैब्रिक को अलग से स्टिच करेंगे। ये दोनों साइड से मैंने स्टिच कर लिया है अब से। अब इसके बाद जो है ना लाइनिंग हमने अलग स्टिच करनी है और मेन फैब्रिक अलग स्टिच करना है। ये देखिए ये जो लाइनिंग है ना इस तरह से साइड में हटा देंगे और यहाँ ये सिलाई छोड़ी हुई है, यहाँ से स्टिच करते हुए हमने नीचे तक जो है ये स्टिचिंग कर लेनी है। उसके बाद फिर इसको अंदर की तरफ को छोड़ेंगे ऐसे, जहाँ से ये सिलाई छोड़ी है वहाँ से फिर से नीचे की तरफ को स्टिचिंग कर लेनी है। इस तरह से पूरी स्टिचिंग करने के बाद नीचे की तरफ जो भी फोल्डिंग कर लेनी इस तरह कहीं से भी कपड़ा जो ऊपर नीचे है तो उसको हम बराबर कर लेंगे ऐसे। आप ये काम पहले भी कर सकते हो। बस इस तरह से ये कटिंग करने के बाद इसको फोल्ड लगा के कंप्लीट हो जाएगी ड्रेस। साड़ी का जो फैब्रिक बचा ना उससे मैंने ये स्ट्रिप्स कट कर ली थी, ऐसे फोल्ड करके ऐसे रखी और इनको ना यहाँ पे सिलाई लगा दी है। ये देखिए ये है थ्री इंच, थ्री इंच ये फोल्ड करने के बाद है, ठीक है। इसको मैंने यहाँ से लेके पूरे में इस तरह से सिलाई लगा ली। अब इसको हमने इस तरह से इसको टर्न कर लेना है। ये मैंने इसको टर्न कर लिया। अब इसको आयरन करके एक बहुत ही अच्छी सी ये बेल्ट बन जाएगी। अब आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने इसे क्लोज़ नहीं किया है, अदरवाइज़ यहाँ पे ना बेल्ट जो है क्लोज़ कर देते हैं हम, क्लोज़ करके फिर हमने इसको टर्न करना था। लेकिन ये क्रोशिए का जो काम है ना बहुत ही प्यारा है, तो मैंने कोशिश की है पूरी ड्रेस में इसको यूज़ करने की। साइड की सिलाई लगाने के बाद ये मैंने लगा लिया है फोल्ड। फोल्ड में मैंने पीको की है, सॉफ्ट वाली, बहुत चौड़ा जो पन्ना होता है ना वैसे मैंने इसमें पीको की है, जैसे हम सिलाई लगाते हैं ना दुपट्टे के एंड में उस तरह की। तो ये हो गई बेल्ट कमर के लिए।
और ये होगी नेक के लिए, मतलब नेक लाइन इससे हम बना सकते हैं। अच्छा, अब ये जो है ना ड्रेस, आप अगर आपके पास साड़ी का फैब्रिक अलग तरह का है तो आप पार्टी वेयर ड्रेस भी बना सकते हो सेम ऐसे ही। आप लेंथ देख लें, अगर आप स्लीपर्स वगैरह पहनते हो, मतलब फ्लैट्स पहनते हो, तो फिर आप लेंथ उसकी कम रखें ताकि नीचे जो है ना फ्लोर पे टच ना हो आपकी ड्रेस। मैंने भी इसकी लेंथ इस तरह से रखी है कि मैं अगर इसके साथ स्लीपर्स भी पहनूँ ना तो बहुत अच्छे से जो है ना सही इसकी लेंथ आ जाएगी, क्योंकि इस तरह की जो ड्रेसेस है ना हम अपनी कंफर्टेबल स्लीपर्स के साथ ही पहनना पसंद करते हैं, तो उस तरह से ही मैंने इसकी लेंथ रखी है। बस इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। कमर पे जो ये बेल्ट है ना इस तरह से आप ऐसे बांध देंगे। अगर आप इसकी जगह पर टेसल्स लगा लेते हैं ना कुर्ती में तो ये एथनिक स्टाइल में बन जाएगी ये वाली बेल्ट। यहाँ पे आप इस तरह से कोई आप ब्रॉच वगैरह भी यूज़ कर सकते हो तो भी बहुत अच्छा सा एक वेस्टर्न लुक आ जाएगा, या फिर आप यहाँ पे इस तरह से टाई कर सकते हो इसे ऐसे इस तरह से। कैसी लगी आपको ये ड्रेस कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और नेक्स्ट आप किस तरह की ड्रेस देखना चाहते हो वो भी आप कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही, तब तक के लिए take care and good bye.